To generate a virtual ID for Aadhaar card. सबसे पहले हमें आधार के साइट पे जाना है। यहाँ माय आधार पे आ, क्लिक करके आपको वर्चुअल आईडी जनरेटर करके ये टैब मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ ओके करना है और एक नया पेज आएगा। यहाँ आपको नीचे स्क्रॉल करके यहाँ VID जनरेटर पे क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद आपको ये पेज आएगा। यहाँ दो ऑप्शन है, generate VID and retrieve VID. Retrieve means अगर आपका पहले से जनरेट हुआ है VID पर आपको याद नहीं है तो आप रिट्रीव वाला ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपके पास VID नहीं है और आपको न्यू जनरेट करना है तो आप ये VID पे क्लिक करना है। यहाँ आपको आपका आधार नंबर डालना है, ये कैप्चा फिल करना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी आएगा। और ये कैप्चा फिल करने के बाद यह आपको ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आया होगा, वो यहाँ इंटर करके वेरीफाई एंड प्रोसेस पे क्लिक करना है। यहाँ वेरीफाई एंड प्रोसेस पे क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करते हो आपको ये मैसेज आएगा, your virtual ID sixteen digit virtual ID होता ही है, has been sent to your registered mobile number. जो आधार के साथ रजिस्टर है वो मोबाइल नंबर पे वर्चुअल आईडी सेंड किया है। तो ये वर्चुअल आईडी आप यूज़ कर सकते हो। बेसिकली मुझे प्रॉब्लम ये आ रहा था, मेरा PF अकाउंट है, आ, उसमें नॉमिनेशन वेरीफाई करने के लिए ये वर्चुअल आईडी लगता है और वो वर्चुअल आईडी मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने जनरेट किया है। और आ, ये कैसे जनरेट करना है ये भी मुझे पता नहीं था, तो मैंने आ, मैंने सोचा ये नॉलेज मैं आपके साथ भी शेयर करूं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like, share and subscribe. Thank you so much.